हेलो दोस्तों दोस्तों मैं जस्ट अभी अभी मूवी हॉल से लौट कर आया हूँ। मैं neeyat movie देखने गया था। यहाँ पर हमें Vidya Balan, ram Kapoor, Neeraj Kabi और Rahul Bose जैसे एक्टर्स देखने को मिलते हैं। एंड मैं आपको बता दूं कि मुझे जीरो नॉलेज थी इस मूवी के बारे में, मतलब मूवी का कॉन्सेप्ट क्या है, कहानी क्या है, इवन टीजर ट्रेलर मैंने कुछ भी नहीं देखा था। तो मैं जीरो एक्सपेक्टेशन लेके गया एंड मुझे कुछ भी पता नहीं था। And let me tell you दोस्तों, मूवी यार मेरे लिए लगभग पूरी तरह से प्रेडिक्टेबल थी। कल मैं जब पे मूवी के कलेक्शंस के बारे में चेक कर रहा था तो मुझे सिर्फ इतना पता चला कि मूवी में सस्पेंस को लेकर कुछ है। सिर्फ एक शब्द मुझे पता चला कि सस्पेंस, बस उसके अलावा कुछ भी मुझे जानकारी नहीं थी। एंड मूवी शुरू हुई एंड शुरू होते ही ram Kapoor की जब एंट्री हुई, आशीष कपूर नाम है उस कैरेक्टर का, आशीष कपूर की जब एंट्री हुई एंड एंट्री के बाद उनके दोस्तों को दोस्तों का इंट्रोडक्शन दिया जाता है, तो वहीं पे मैं समझ गया था कि मूवी में क्या होने वाला है। ram Kapoor एक बिजनेसमैन है जो उनका बर्थडे है एंड वो इंडिया के बाहर स्कॉटलैंड में उनका कोई आलीशान विला है, घर है, जहाँ पर उनके बर्थडे के टाइम पे सब दोस्त उनके जमा होते हैं, दोस्त हैं, रिश्ते रिश्तेदार हैं एंड बाकी के लोग जमा होते हैं। तो मूवी में ये हुआ एंड उसके बाद मैं समझ गया था कि यहाँ पर क्या होने वाला है एंड मूवी में और आगे क्या होगा। मैं आपको बताता हूँ, ये कोई स्पॉइलर नहीं है जो मैं बताने जा रहा हूँ। हो सकता है कि टीजर ट्रेलर में ये चीज़ें बताई गई होंगी, मैंने टीजर ट्रेलर अभी तक नहीं देखा। तो ram Kapoor की हत्या हुई, मैं समझ गया था कि इस बंदे की हत्या होने वाली है यहाँ पर। जब उनकी इंटरव्यू एंड एंट्री होते ही मैं समझ गया कि इस बंदे की हत्या होगी एंड ये जो सारे दोस्त हैं उनके एंड ये सारे कहीं ना कहीं इन्वॉल्व होंगे, उस हत्या में शामिल होंगे। एंड जो Vidya Balan का जो कैरेक्टर है, मुझे नहीं पता था कि वो कौन है। एंड उनकी एंट्री के पहले ही मैं समझ गया था कि वो बंदी कोई पुलिस वाली होगी, कोई ऑफिसर होगी जो इन्वेस्टिगेट करेगी इस हत्या को, इस मर्डर को। एंड भाई साहब एग्जैक्टली वही चीज़ें यहाँ पर निकली, बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर, जैसा मैंने सोचा था अपने माइंड में क्लियर सोचा था मैंने किस तरह की चीज़ें होंगी एंड बिल्कुल वही निकला यहाँ पर। मैं एग्जैक्ट वक्त तो नहीं बता सकता कि कब कहाँ पर क्या हुआ, लेकिन मैं इतना कह सकता हूँ कि लगभग डेढ़ घंटे तक मूवी ने मुझे बहुत पकाया, हद से ज़्यादा पकाया, बोर किया एंड लेंथी फील होती, ड्रैग होती है, कुछ भी ऐसा नहीं था जिसमें मैं इन्वेस्ट हो पाऊँ जो मेरे लिए नया हो। एक मूवी आई थी गैल गैडोट की जिसका नाम था डेथ ऑन नाइल। सेम वही कहानी लग रही थी इस मूवी की, बिल्कुल प्रिटी श्योर, मतलब मैं प्रिटी श्योर था कि मूवी को रीमेक किया गया है वहाँ से, लेकिन विकीपीडिया खोलने के बाद पता चला कि भाई रीमेक तो नहीं है, लेकिन मूवी आपको याद दिलाएगी डेथ ऑन नाइल की, बिल्कुल सेम टू सेम वही कहानी, सब कुछ सेम टू सेम वही हो रहा है, क्लियर सब कुछ वैसा ही। लेकिन लगभग डेढ़ घंटे के बाद Vidya Balan का कैरेक्टर जब सबको उनके बारे में बताना शुरू करता है, मतलब उनके जो थियरी थी, जो Rahul Bose का कैरेक्टर कहता है कि कहना क्या चाहती हो एंड अपनी अपनी बात बोल रखते हैं, तब चीज़ें क्लियर हो पाई। तब वहाँ से एक कुछ चीज़ें नई नई ओपन हुई, कुछ ट्विस्ट आए, तब मूवी थोड़ी थोड़ी इंटरेस्टिंग सी हुई। एंड मूवी के अंत में कुछ थोड़े सरप्राइजिंग से ट्विस्ट थे, तो वो चीज़ें थोड़ी नई जैसी थी, कुछ इंटरेस्टिंग जैसी थी एंड कुछ इंगेजिंग जैसी थी, जिसमें थोड़ा सा आप कनेक्ट कर पाओगे, थोड़ा सरप्राइजिंग आपके लिए हो सकता है। लेकिन पहला डेढ़ घंटा भाई साहब पूरी तरह से बोरिंग, कुछ भी ऐसा नहीं जो नया हो, जो देखने में अच्छा लगे या, या जो कुछ अलग हो। आप जैसा जैसा सोचोगे, जैसा समझोगे, मूवी बिल्कुल वैसे ही चलती जाएगी अगर आप अगर आप Hollywood की मिस्टीरियस मूवीज के शौकीन हैं।
बिल्कुल मतलब मैंने हज़ारों फिल्में देख रखी हैं Hollywood की, एंड डेथ ऑन नाइल है, मर्डर ऑन ओरिएंट एक्सप्रेस है, मतलब सब कुछ सेम सेम वही लग रहा था, कुछ भी अलग नहीं था। लेकिन अंत में चीज़ें फिर थोड़ी अलग हो गई एंड उसके बाद कैरेक्टर्स के बारे में जब पता चला तो थोड़ा समझ में आया। एंड शुरुआत में मैं इसलिए भी कनेक्ट नहीं कर पा रहा था क्योंकि कैरेक्टर्स की कोई बैक स्टोरी नहीं दिखाई गई, सिर्फ इतना बचा इतना पता चला कि वो उसके दोस्त हैं एंड कुछ बस नाम उनके क्या है एंड उनका प्रोफेशन क्या था एंड अब वो यहाँ पर हैं, सिर्फ इतना पता चला, किसी की कोई बैक स्टोरी जानने को देखने को नहीं मिली थी। तो लगभग डेढ़ घंटा तक महा पकाऊ महा बोरिंग फिल्म है एंड बहुत ज़्यादा लेंदी है, बहुत ज़्यादा ठंडी है, डिप होती हुई एंड स्लो फील होती है, कुछ भी अच्छा नहीं था, कुछ भी इंटरेस्टिंग नहीं था। एंड मुझे नींद जैसी आ रही थी, एक पल मूवी मूवी के इंटरवल के आजू बाजू कोई कोई पल थे जब मुझे नींद जैसी आ रही थी। लेकिन अंत में कुछ ट्विस्ट आए जो थोड़े सरप्राइजिंग थे एंड अंत में ही मतलब एक तरीके से उन्होंने कुछ नया करने की कोशिश की, कुछ हटके करने की कोशिश की, लेकिन उससे पहले तक मूवी का डायरेक्शन, स्क्रीन प्ले महा बकवास, महा पकाऊ, महा घटिया एंड कहानी में कुछ भी बहुत खास नहीं था। लेकिन जैसा कि मैंने कहा अंत में चीज़ें कुछ अलग हुई तो वो थोड़ा अच्छा था। तो भाई जो भी था भाई जिसमें कोई बात थी तो मूवी के क्लाइमैक्स में कोई बात थी। जब लगभग तीस चालीस मिनट की मूवी रह गई तो जब वो चीज़ें रिवील होना शुरू हुई तो वहीं वहीं पे जो कुछ था वो था। बाकी तो यार पूरी घटिया फिल्म है यार, महाबकवास है। मैंने सोचा था कि क्लाइमैक्स भी वही होगा, लेकिन क्लाइमैक्स थोड़ा हट गया हुआ, कुछ चीज़ें रिवील हुई, कुछ अच्छी हुई। तो ये है मूवी में भाई कुल मिलाकर। एंड बैकग्राउंड स्कोर तक अच्छा नहीं है, लेंथ जो है टोटल करीब 130 मिनट की फिल्म है अगर मैं गलत नहीं हूँ। यूएस सर्टिफिकेट पर लिख के आता है कि सीबीएफसी सर्टिफिकेट पर लिख के आता था कि मूवी की लेंथ 130 मिनट है, दो घंटे 10 मिनट की जो ज़्यादा फील होती है। मूवी के पहले डेढ़ घंटे को थोड़ा शॉर्ट किया जा सकता था, तो वो चीज़ मुझे अच्छी नहीं लगी, ज़रा भी लेंथ ज़्यादा है एंड बोरिंग है, पका हुआ है। तो बस जो कुछ भी अच्छा था, इंटरेस्टिंग था, तो वो लास्ट का क्लाइमैक्स था, ऐसा कह सकते हैं, जो लास्ट के चालीस मिनट रहे होंगे। जी हाँ, वही वही था जो भी था। तो यार एक्टिंग की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर हमें Vidya Balan है, उनका कैरेक्टर यार मतलब काफ़ी ज़्यादा अपने आप में एक अलग चीज़ है। वो चलती फिरती इंसाइक्लोपीडिया, वो सीनियर सीबीआई ऑफिसर हैं जो जिसको बंदूक पकड़ने का, गन पकड़ने का शऊर तक नहीं है एंड वो चलती फिरती चलती फिरती इंसाइक्लोपीडिया एंड उसको देखकर आपको ऐसा लगेगा कि वो सीआईडी की फॉरेंसिक ऑफिसर, फॉरेंसिक डॉक्टर तारिका है। डॉक्टर तारिका की आपको याद आएगी, इतनी सारी नॉलेज उसको, फॉरेंसिक डॉक्टर होना चाहिए था उसको, यहाँ पर सीबीआई के ऑफिसर नहीं होना चाहिए था। खैर वो चीज़ें बाद में अंत में कुछ और ही पता चला तो वो खैर छोड़ो वो। बाकी एक्टिंग यार ram kapoor हैं एंड Rahul Bose हैं, Shashank Arora हैं, बाकी नीरज कबी, सभी ने अपना अपना अच्छा दिया। लेकिन सबसे ज़्यादा बेहतरीन काम मुझे पर्सनली जिसका लगा वो है ram kapoor. बाकी एक्टर्स अच्छे अच्छे लगते हैं, ठीक ठाक लगते हैं एंड ये है मेरी तरफ से भाई two stars out of five इस मूवी के लिए। मतलब कुछ भी मुझे बहुत अच्छा नहीं लगा एंड यार मतलब कुछ भी नहीं था यहाँ पर। तो ये है two stars out of five. आपने Hollywood की मिस्टीरियस फिल्में देख रखी हैं तो ये यहाँ पे आपके लिए कुछ भी नहीं है। अगर आप Hollywood की मूवीज नहीं देखते हैं तो शायद आपके लिए ये टाइम पास फिल्म साबित हो सकती है। मुझे नहीं पता कि आईएमडीबी पर 2000 लोगों ने इसे 8.4 की रेटिंग क्या सोचकर दे दी, क्यों दे दी।
ये है भाई। मैं तो रिकमेंड करूंगा कि इसको जाके मत देखो, ये एक टाइम वेस्टिंग फिल्म है, बोरिंग फिल्म है। अगर आपने Hollywood नहीं देखी है तो देख लो, एक ट्राई दे दो, बाकी यार कुछ ज़्यादा उम्मीद मत रखना। आपने देखी है तो लिख के बताना आप लोगों का इस फिल्म पर क्या टिकट। लाइक शेयर सब्सक्राइब भी करना चैनल को। वीडियो देखना चाहें तो फैमिली के साथ देख सकते हैं। And this is NiteshAnand signing off, thank you.